Hello friends, this is Bhavna here, welcome to letscrack. आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस। 20 क्वेश्चंस हम कर चुके हैं दो पार्ट में, तो चलते हैं क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। Question number 21, assertion, teacher should employ multiple ways of assessment in her classroom. Teacher को तरह तरह के आकलन अपनी कक्षा में करने चाहिए। रीजन क्या है? Children success and failure in classroom can not be accurately and adequately determined only by paper pencil test. बच्चों की जो सक्सेस है और जो फेलर है वो पेपर पेंसिल टेस्ट से ही नहीं आंकनी चाहिए, उससे उससे एडिक्वेट और एक्यूरेटली रिजल्ट नहीं पता चलता, तो इसलिए तरह तरह के असेसमेंट टीचर को करने चाहिए। तो दोनों ही ऑप्शन ठीक है, both A and R are true, R is the correct explanation of A. ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा यहाँ करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 22। To teach a concept a teacher is giving multiple examples and subsequently ask student to form a rule considering the formation gathered through those examples. Which of the following approach is being used here for concept formation among children? यानी टीच-, टीचर क्या है, पहले एग्जाम्पल दे रही है फिर रूल की तरफ जा रही है, तो ये कौन सी अप्रोच है? एग्जाम्पल टू रूल जाना, एग्जाम्पल टू रूल जाना कौन सी अप्रोच है? ये है इंडक्टिव अप्रोच। इंडक्टिव मेथड में क्या होता है, पहले एग्जाम्पल देते हैं फिर उसके बाद रूल को फॉलो करते हैं। डिडक्टिव में क्या होता है, rule to example, rule to example. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 2 हमारा यहाँ सही होता है। आगमनात्मक, आगमनात्मक विधि में क्या होता है, पहले उदाहरण प्रस्तुत किया जाता है, उसके बाद विद्यार्थी को उन उदाहरण द्वारा एकत्रित जानकारी के आधार पर नियम निर्धारित करने को कहती है टीचर। ठीक है, एग्जाम्पल टू रूल जा रही है, तो ऑप्शन नंबर 2 हमारा यहाँ सही है। Question number 23, to gain cooperation of the students in classroom management a teacher should. एक टीचर को क्या करना चाहिए बच्चों के कोऑपरेशन के लिए, क्लासरूम मैनेजमेंट में बच्चों के कोऑपरेशन के लिए क्या करना चाहिए? Establish strict and rigid classroom rules herself, यानी ऐसे रूल्स और रेगुलेशन बनाएँ जो बिल्कुल स्ट्रिक्ट हों, रिजिड हों, तो ये तो गलत बात है। Frequently complain to parents about students misbehaviour, कि उनकी कंप्लेंट कर दें पेरेंट्स से तो वो कोऑपरेट करेंगे क्लास में, तो ये गलत बात है। Reprimand the students for not following the rules, rules follow ना करने पर उन्हें डांट फटकार लगाएँ, तो ये बात भी गलत है। Establish norms and rules for classroom in collaboration with student, ये बात ठीक है कि क्लास में जो रूल्स एंड रेगुलेशन बना रही है टीचर उसमें बच्चों को कोलैब करें, उसमें पार्टिसिपेट करें। ठीक है, ऑप्शन नंबर 4, मापदंडों और नियमों को स्थापित करते समय विद्यार्थियों की सहभागिता, ऑप्शन नंबर 4 हमारा यहाँ सही है। Question number 24, choose the option that correctly represents the context in which learning takes place in children.
अधिगम किस तरह होगा, किसके संदर्भ में होगा? गेम्स एंड प्ले, ये बात ठीक है कि बच्चे खेलेंगे कूदेंगे तो लर्निंग अच्छी होगी, ठीक है, खेल कूद से, रियल लाइफ से इंटरेक्ट करके। होम घर से भी होगी, क्लासरूम से भी होगी, तो तीनों ही ऑप्शन ठीक है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा करेक्ट है। वह विकल्प चुनिए जो उन संदर्भों को सही चुनाव करता है जिनमें बच्चों के लिए अधिगम हो पाता हो, यानी बच्चों की लर्निंग होती हो, तो तीनों ही ऑप्शन हमारे ठीक हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे चलते हैं। Which of the following is not an effective way to facilitate problem solving skills among students? कौन सा एक अच्छा तरीका नहीं है बच्चों की प्रॉब्लम सॉल्विंग का? Facilitate discussion on the topics and encourage students for participation, कि बच्चों को डिस्कशन के लिए कहें टॉपिक पे, किसी भी टॉपिक पे डिस्कशन कर, डिस्कशन के लिए कहें और बच्चों को एनकरेज करें जिससे वो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर सकें, तो ये बात तो ठीक है। Encourage student to brainstorm and generate ideas to solve problem, ये बात भी ठीक है कि बच्चों को प्रोत्साहित करें जिससे वो नए नए आइडियाज़ क्रिएट करें प्रॉब्लम सॉल्विंग के, तो ये बात भी ठीक है। Provide students with a variety of learning materials to find solutions of the problem, तरह तरह के मटेरियल्स उन्हें दिए जाएं, वैरायटी ऑफ लर्निंग मटेरियल्स दिए जाएं जिससे वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन खोज सकें, तो ये बात भी ठीक है। Emphasize one use of predetermined step by step procedure for every problem, हर एक प्रॉब्लम के लिए स्टेप बाय स्टेप वही पुराना तरीका यूज़ करते रहें हर एक प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ये इफेक्टिव तरीका नहीं हुआ। तो बाकी के तीन ऑप्शन ठीक है। नॉट पूछा है, ये भी देखना है कि पूछा क्या है, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर हमारा यहाँ सही है। Question number twenty six, which of these is characteristic of constructivist classroom? रचनावादी कक्षा की कौन सी एक कैरेक्टरिस्टिक है? Learners are passive in the process of learning, ये बात गलत है, लर्नर्स पैसिव नहीं होते, एक्टिव होते हैं, यानी बच्चा एक्टिवली सीखता है, एक्टिवली इन्वॉल्व होके। Maximum emphasis is given on rote memorization of the text book. Constructivist class में टेक्स्ट बुक को फोकस नहीं किया गया है, ना ही रोट मेमोराइजेशन होती है, ठीक है। कंसेप्चुअल लर्निंग होती है कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में। Asking of questions by children is not encouraged in the classroom, बच्चे जो क्वेश्चंस पुट आउट करते हैं उन्हें एनकरेज करना चाहिए, ना कि उन्हें डिस्करेज करें, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी गलत है। The previous experiences of children are used for construction of new knowledge in the classroom, ये बात ठीक है कि बच्चे जो पूर्व ज्ञान लेके आते हैं उसे नए ज्ञान के साथ जोड़ना, तो फिर ये रचनावादी क्लासरूम की कैरेक्टरिस्टिक हुई कि पूर्व बच्चे जो ज्ञान लेके आते हैं उसे हमें नए ज्ञान से जोड़ना है। इसी तरह बच्चों को हमें पढ़ाना है क्लास में कि बच्चों का जो पुराना ज्ञान है उसी से ही इंटरेक्ट करके नए ज्ञान को डेवलप करें। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा यहाँ सही है। कक्षा कक्ष में बच्चों के पिछले अनुभव का उपयोग नए ज्ञान की रचना के लिए किया जाता है, ठीक है। Option number four is correct. Question number twenty seven, which of the following belief of a teacher is detrimental to students learning?
कौन सी एक सोच बच्चों के लिए बाधा बनती है बच्चों की लर्निंग में? टीचर की सोच। Errors are a part of the process of learning, ये बात ठीक है कि एरर जो है लर्निंग का पार्ट है, गलतियों से सीखने को मिलता है बच्चे को। Making error is a shameful act for the learner, ये बात गलत है कि जो एरर करते हैं, जो गलतियां करते हैं वो एक शर्मनाक काम है, तो ये तो गलत बात है, शेमफुल एक्ट थोड़ी है। लर्निंग, लर्निंग का पार्ट है एरर। एरर एक विंडो की तरह काम करते हैं, बच्चे एरर्स करके ही आगे बढ़ते हैं, बच्चे एरर करके ही सीखते हैं। Error provide insight in the gaps in the conceptual understanding of the learners. Errors क्या हैं, जो बच्चों की लर्निंग में गैप्स हो जाते हैं उन गैप्स को फिल करने का काम करते हैं। Learning must be given the space to make errors without fear of being reprimanded. बच्चा अगर गलती कर रहा है तो बिना डर के करे, बिना डांट फटकार के करे, तो उसे गलती करने से डर नहीं लगेगा, कम से कम करेगा तो वो गलती करके सीखेगा, फिर उसे ठीक भी करेगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा यहाँ सही है। अवरोधक पूछा है यानी बाधा, अधिगमकर्ताओं के लिए त्रुटि करना एक लज्जा, लज्जानक काम है, ये गलत बात है, लज्जा नहीं होती, शेमफुल एक्ट नहीं होता, एरर एक लाइफ का पार्ट है, गलती करके ही बच्चे सीखते हैं। आगे चलते हैं question number 28, which of the following is an example of extrinsic motivation, यानी बाहरी अभिप्रेरणा का कौन सा एक एग्जाम्पल है। एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन क्या होता है, जिसमें रिवार्ड काम करता है, रिवार्ड, अवार्ड, प्राइज वगैरह, यानी बच्चे को बाहरी प्रेरणा होती है बाहरी चीज़ों से। While doing research, Arman consults various sources to be sure about its learning. Research करते बाद अपने अधिगम को दृढ़ करने के लिए शोध करते समय अमन विभिन्न स्रोतों की सहायता लेता है। ये बात ठीक है कि वो सहायता ले रहा है लर्निंग के लिए, या मतलब लर्निंग हो रही है। Rayan researches from many sources for a project to get a cash prize. ये कैश प्राइज की बात हो रही है, ये एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन का एग्जाम्पल कि रेयान जो रिसर्च कर रहा है प्रोजेक्ट पे, वो किस लिए कर रहा है कि उसे कैश प्राइज मिले, प्राइज में जो कैश मिल रहा है वो उसका एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन है। थर्ड भी पढ़ लेते हैं, to ensure self satisfaction Sitara takes regular feedback for from her seniors. अपने सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए सितारा रेगुलर फीडबैक ले रही है अपने बड़ों से, अपने सीनियर्स से, तो ये बात भी ठीक है। इंट्रिंसिक मोटिवेशन यानी उसे इंटरनल मोटिवेशन है तभी तो वो फीडबैक ले रही है। For personal interest and to improve his capabilities Kulmeet practice the task regularly. अपने खुद के इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के लिए, पर्सनल इंटरेस्ट के लिए, अपनी कैपेबिलिटीज को इम्प्रूव करने के लिए कुलमीत क्या कर रहा है, डेली प्रैक्टिस कर रहा है, ठीक है। तो ये भी इंट्रिंसिक मोटिवेशन है। तो एक ही एग्जाम्पल है इसमें एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन का कि वो कैश प्राइज के लिए रिसर्च कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा यहाँ सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number 29। During the COVID nineteen pandemic has negatively affected the performance of student in examination. Which of the following relationship is highlighted in this statement? COVID nineteen के सिचुएशन में बच्चों को कौन से इमोशंस उन्हें अफेक्ट करा, कौन नेगेटिव, नेगेटिवली अफेक्ट करा उनकी परफॉर्मेंस को, तो वो कौन से इमोशंस है? कंपटीशन एंड कॉग्निशन। तो कंपटीशन जैसी कोई बात नहीं है यहाँ पे, और हेरिडिटी का कोई लेना देना नहीं है यहाँ पे, परफॉर्मेंस की बात हो रही है तो हेरिडिटी का कोई मतलब नहीं है। ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा बचा कॉग्निशन एंड इमोशन।
कॉग्निशन यानी थिंकिंग एस्पेक्ट्स और इमोशन यानी हमारी फीलिंग्स, ठीक है। तो दोनों ही अफेक्ट हुई हैं पेंडेमिक में, कि बच्चे की थिंकिंग भी अफेक्ट हुई है और बच्चे के इमोशंस भी अफेक्ट हुए हैं, ठीक है। तो दोनों ही ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन सही है, संज्ञान और संवेग, ठीक है। Question number 30, learning is more meaningful and effective when it is majorly. Learning कब मीनिंगफुल हो, मीनिंगफुल और इफेक्टिव होगी? टीचर डायरेक्टेड हो, यानी टीचर डायरेक्शन दे खाली तभी इफेक्टिव होगी, तो ये गलत बात है, टीचर फैसिलिटेटर का काम करता है। Directed by peers, peers direction दे यानी फ्रेंड्स, तो इफेक्टिव होगी, तो ये भी गलत बात है। टेक्स्ट बुक सेंट्रिक हो, टेक्स्ट बुक सेंट्रिक तो ट्रेडिशनल मेथड है, आज के टाइम में टेक्स्ट बुक सेंटर नहीं चलता, चाइल्ड सेंटर्ड करिकुलम होना चाहिए। Option number 4 self directed, ये बात ठीक है कि खुद को डायरेक्शन दें, उससे अच्छी मीनिंगफुल लर्निंग होगी, इफेक्टिव भी होगी लर्निंग, ठीक है। अगर हम खुद को ही डायरेक्शन देंगे हर कदम पे तो लर्निंग मीनिंगफुल भी होगी और इफेक्टिव भी होगी, यानी सेल्फ डायरेक्टेड, स्वयं निर्देशित। तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा सही है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए पेपर के साथ। Thank you. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।